दादी नानी से भूत कहानियां आपने भी सुनी होंगी। कभी सोचा भी होगा कि ये सब रियल होता है या सिर्फ रील तक ही सीमित है। आपने अपने आस पड़ोस में किसी पीड़ित को देखा होगा जिस पर तांत्रिक ने ऊपरी चक्कर का साया बताया हो, फिर झाड़ फूंक की होगी। दरअसल हमने अपने आसपास ही ये सब कुछ होते हुए देखा है। डर, रहस्य और बेचैनी की ये वजह क्या महज इत्तेफाक है? नहीं ताए फिर लोग कुछ स्थानों पर जाने से डरते क्यों हैं? क्यों कुछ place डरावने माने गए हैं? क्या वहां वाकई में खतरनाक परिस्थितियों से गुजरना पड़ सकता है? इन कुछ सवालों के जवाब तलाशने के लिए यहाँ बताई गई दुनिया की 10 मिस्ट्री से भरपूर जगहों पर जाने की जरूरत हो सकती है। आज हम आपको दुनिया के कुछ ऐसे महलों के बारे में बताने जा रहे हैं जहां सालों से सन्नाटा छाया हुआ है, लेकिन कुछ एडवेंचर के शौकीन लोग इधर रुख करते हैं, मगर तमाम शंकाओं के बीच। नंबर एक, Edinburgh castle, Scotland. United Kingdom, Britain में एक मध्ययुगीन महल के बारे में कई कहानियां प्रचलित हैं। ये महल देखने में जितना खूबसूरत है, उससे कहीं अधिक निगलेक्टेड भी है। पहाड़ी पर स्थित एडिनबर्ग के किले के आसपास चारों ओर घना जंगल है। हरियाली और पेड़ों के बीच घिरा एकांत में ये किला रात के वक्त बेहद डरावना लगता है। इसका आर्किटेक्चर ऐसा है कि जो कोई इसे एक बार देख लेता है उसका मन इस पर मोहित हो जाता है और वह इसमें जाने की कोशिश जरूर करता है। लेकिन जिस किसी ने अभी तक ये कोशिश की है उसका सामना एक ऐसे खौफ से हुआ जिसकी कल्पना तक नहीं की जा सकती। जी हाँ, मान्यता है कि इस किले में बरसों पहले कई सैनिक मारे गए थे। उनकी आत्माएं अब यहाँ भटकती हैं। इसे मैडन कैसल कहा जाने लगा है। कहा जाता है कि ये मारे गए सभी सैनिक अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम की लड़ाई लड़ रहे थे। इन सभी की मौत उस दौरान प्लेग महामारी से तड़प तड़प कर हुई थी, इसलिए आज भी इस किले में उनकी रूह की आवाजें गूंजती सुनाई पड़ जाती है। कुत्तों जैसी अजीब चीखें सुनने का दावा यहाँ जाने वाले कई लोग कर चुके हैं। कहते हैं कि यहाँ के फोटो ड्रोन से लिए जाते हैं, जबकि किले के भीतर किसी को दाखिल नहीं होने दिया जाता। ये किला सोलहवीं सदी में बनवाया गया था। नंबर दो, Pomeroy का castle, Britain. Totnes, Devon town के निकट स्थित Berry Pomeroy Castle से जुड़ी कहानी दरअसल चौदहवीं सदी से तब शुरू हुई जब दो सगी बहनों में रार ठन गई। दोनों राजकुमारी महल पर अपना दावा करती थीं। एक रोज बड़ी बहन एलेनोर ने छोटी बहन मार्गरेट पोमेरॉय को यहाँ कैद करा दिया। भूख और कैद से तड़पते हुए कुछ ही दिनों में मार्गरेट पोमेरॉय की मौत हो गई। तब से इस महल को पोमेरॉय कैसल कहा जाने लगा। वहीं कुछ लोगों का दावा है कि मार्गरेट पोमेरॉय बेहद सुंदर थी। उसकी नीली आंखें किसी को भी अपनी ओर आकर्षित कर सकती थीं। माना यह भी जाता है कि एक दिन उसी के पिता ने उसे हवस का शिकार बना लिया। वो गर्भवती हो गई। लोक लाज के भय से उसकी निर्दयतापूर्वक हत्या कर दी गई।
जिसके बाद यहाँ मार्गेट के रूप में व्हाइट लेडी का साया मंडराने लगा, इसलिए इसे ब्लू लेडी महल कहा जाने लगा। स्थानीय निवासियों का दावा है कि महल में दिन में भी बहुत अंधेरा रहता है, जो कोई इसके अंदर गया है वो वापस नहीं लौटा। नंबर तीन, Monte Cristo, Australia. New South Wales स्थित एक होम्स टाउन रियासत अपने दरवाजों के अपने आप खुलने बंद होने के कारण दुनिया के मोस्ट डेंजरस प्लेसेज में शामिल है। कहा जाता है कि अपने प्रिय पति की मौत के बाद मिसेज क्रॉली तेईस साल में मात्र दो बार इससे बाहर देखी गई, फिर वे यह कभी निकलती नहीं देखी गई। शायद वह मर चुकी थी, जिसके बाद उसका हमेशा अपने रूम में लेटे रहना बताया गया। यहाँ आने वाले टूरिस्ट बताते हैं कि यहाँ कभी तेज चमक से दिखने लगती है तो कभी सिर्फ घुप अंधेरा नजर आता है। यूट्यूब पर कई वीडियो यहाँ होने वाली पैरानॉर्मल एक्टिविटी बयां करते हैं। नंबर चार, the Ancient Ram Inn, UK. England के पोर्टसमाउथ स्थित वॉटन अंडर एज में ये इमारत भी पैरानॉर्मल एक्टिविटी से जुड़ी बताई जाती है। यहाँ से गुजरना वाकई डरावना लगता है। यहाँ मुर्दों जैसी बदबू आती रहती है, साथ ही अजीब आवाजों से किसी के भी कान सुन्न हो जाते हैं। एक ब्लॉगर इस जगह को लेकर लिखते हैं, सदियों पूर्व यहाँ बच्चों की बलि दी जाती थी। इसके अलावा यहाँ निर्दयतापूर्वक लड़कियों के रेप के बाद उनकी हत्याएं भी कर दी जाती थी। अब ये पूरा इलाका वीरान पड़ा रहता है। कुछ लोगों ने तो रात में यहाँ आग लगती हुई भी देखी है। नंबर पाँच, Highgate Cemetery, लंदन। इस सुंदर और आकर्षक ठौर को देख किसी का भी मन यहाँ ठहरने का हो जाए, लेकिन यहाँ अकेले आना ठीक नहीं माना जाता। बेशक यहाँ महान राजनीतिज्ञ कार्ल मार्क्स को दफनाया गया था, लेकिन उनके बाद यहाँ कई हत्याएं हुई। यहाँ विचित्र कलाकारी लोगों को सोचने पर मजबूर कर देती है। ईस्ट ब्रिटेन में इसे फोटोग्राफी के लिए वंडरफुल वेन्यू माना गया है। नंबर छह, niagara screaming tunnel. दुनिया में सबसे बड़ा झरना नियाग्रा फॉल्स को माना गया है, लेकिन ये टनल भी कम नहीं है। ओंटारियो को नियाग्रा फॉल्स से यही जोड़ती है। इसमें अब तक कई कलर चेंज हुए हैं। सबसे रोचक और अजीबोगरीब बात यह है कि जब आप इस टनल के भीतर होंगे तो आप महसूस करेंगे कि जैसे रात के अंधेरे में किसी ने माचिस के तिल्ली जला रखी हो। फोटोग्राफी के शौकीन लोग यहाँ दिन में जाते हैं, लेकिन कई किमी तक लंबी इस टनल का पूरा फोटो लेना आसान नहीं है। दूरबीन से देखने पर इसकी दीवारों पर कुछ खास आकृति नजर आती है। बताया जाता है कि ये उस लड़की की वजह से होता होगा जो खेलते हुए चल बसी थी। नंबर सात, Wilson Hall, Ohio University.
अमेरिका की प्रतिष्ठित यूनिवर्सिटी ओहियो में भी मिस्ट्रीज वाले हॉल चर्चा में रहते हैं। British Society for Physical Research के मुताबिक यहाँ Wilson Hall बेहद हॉन्टेड place माना गया है। दरअसल यहाँ के रूम नंबर 428 को लेकर एथेंस काउंट्री के ब्यूरो ने एक रिपोर्ट में बताया कि सालों पहले जब गुलाबी गर्ल की कहानियां स्टूडेंटों के बीच मशहूर थी, वह लड़की अपने खून से पोएट्री लिखती थी। दीवारों पर आज भी वो अंकित हैं। नाइट में कोई यहाँ नहीं जाता है। वहीं जानकारों का ये भी मानना है कि किसी की कविताओं की गुनगुनाहट यहाँ साफ सुनाई देती है। नंबर आठ, stanley hotel, colorado. 1900 में बना ये होटल प्रत्यक्ष रूप पैरानॉर्मल एक्टिविटी देखने की इच्छा रखने वाले लोगों के लिए जाना जाता है। यहाँ काम करने वाले लोगों का कहना है कि उन्होंने इस होटल में हर रात में सफेद काया वाले बच्चों को देखा है। वे पलक झपकते कब गायब हो जाते हैं पता ही नहीं चलता, लेकिन यहाँ कुछ तो है। अब अगर आपको ये सबको देखने का मन है तो आपको स्टैनली पहुंचकर ही इसे महसूस करना होगा। अच्छी बात यह है कि ये किसी को नुकसान नहीं पहुंचाते। हालांकि इनके इरादों की पुष्टि नहीं हो सकी है, इसलिए दिन में यहाँ स्थानीय निवासी अक्सर आते हैं। हाँ, अमेरिका में बेवर्ली हिल्स सैनिटोरियम बेहद डरावनी जगह है। ये पहाड़ियों के ऊपर सन्नाटे वाला सैनिटोरियम है जहाँ कोई नहीं जाता। नंबर नौ, Changi Beach, Singapore. Singapore में चांगी समुद्र तट द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान हुई चीनी जापानी सैनिकों की कुख्यात मौतों का गवाह माना जाता है। चीनी सैनिकों के हजारों अत्याचार और जापानियों की संदिग्ध लाशें इस बात का उल्लेख करती हैं। कहते हैं कि इस समुद्र तट पर हवा का बहाव के साथ मारे गए सैनिकों की चीखें सुनाई पड़ती हैं। रात में यहाँ का दृश्य भयानक हो जाता है। बेशक दिन में फोटोग्राफी के शौकीन यहाँ आते हैं, लेकिन रात होने से पहले सब निकल लेते हैं। यह दुनिया के सबसे हॉन्टेड बीच माना जाता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर करें। ऐसी और अधिक जानकारियों के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।